इससे पहले के वीडियो में मैं बता चुका था colour tool, eraser tool, previous frame Z से और नेक्स्ट फ्रेम एक्स से और ब्रश साइज ब्रैकेट बटन से। तो आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा Drag tool. पहले हम लोग कलर टूल और इरेजर टूल डिस्कस कर चुके हैं। Drag tool का जो शॉर्टकट है वो शिफ्ट डी होता है। और Drag tool सबसे पहले आप क्या कर सकते हो, फुटेज जैसे हमने पुराना वाला ले रखा था सेम फुटेज ले सकते हो। Drag tool सेलेक्ट करो। अब यहाँ पे आप नीचे सेटिंग्स में देख सकते हो, नीचे सेटिंग्स में ये वाला जो पूरा टैब है ना, ये अपने काम का चीज़ है। सो इसको हम लोग देखेंगे। तो यहाँ पे अभी हम सबसे पहले देखते हैं ये साइज, साइज अपना हो चुका था, साइज क्या करना है, ठीक है। तो एक चीज़ का ध्यान रखना, Drag tool लेने के बाद ये वाला जो पोर्शन है ना, इस पे बहुत ध्यान रखना। मतलब सिर्फ Drag tool से ही नहीं, आप कलर टूल भी ले रखे हो ना, तो ये वाला पोर्शन ध्यान रखना कि कौन कौन सा पोर्शन टिक होना चाहिए। तो जनरली अगर हम लोग सीक्वेंस पेंट करते हैं, मतलब अगर सिर्फ क्लीन प्लेट बना रहे हैं तो अल्फा ऑन करने की जरूरत नहीं है। ये जैसे आर है, जी है, बी है और ए फॉर अल्फा होता है। तो सीक्वेंस पेंट करते हैं तो अल्फा जो है वो मैंडेटरी होता है आपको ऑन करना, तो अल्फा ऑन कर देना जब सीक्वेंस पेंट करना। लेकिन यहाँ पे हम लोग फिलहाल क्लीन प्लेट बना रहे हैं तो इसको ऑन करना नहीं करना कोई ज़रूरी नहीं है। तो ये हमेशा आरजीबी में रहेगा, यहाँ पे ये आरजीबी हमेशा टिक रहेगा, ये हमेशा नॉर्मल में रहेगा। कलर और डिटेल क्या होता है आगे बताएंगे, ठीक है। ओबे अल्फा ये सब ये सब जो पूरा पोर्शन है आप इसको छोड़ सकते हो और फिलहाल के लिए कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे ब्रश साइज बता चुका था, ओपेसिटी बता चुका था, सेम वैसे ही काम करेगा, यहाँ भी कुछ खास है नहीं, सॉफ्टनेस भी वैसे ही काम करता है, ठीक है। यहाँ पे आप ये जो एयर ब्रश है इसको आप चाहो तो टिक कर सकते हो, नहीं भी टिक कर सकते हो। ये जो सर्कल दिख रहा है ना, यहाँ पे आप स्क्वायर कर दोगे तो ये जो ब्रश का साइज है, ब्रश का साइज, ये ब्रश का साइज स्क्वायर ही आ जाएगा, ना कि सर्कुलर, ठीक है। यहाँ पे मिक्स का वैल्यू और डिके का वैल्यू ये आगे हम डिस्कस करते हैं। तो यहाँ से सिंपली शिफ्ट डी प्रेस कर लो या फिर यहाँ से क्लिक करके ब्रश टूल ले लो, सॉरी Drag tool ले लो। अब Drag tool हमने क्या बताया था, ये सब नहीं सेलेक्ट होना चाहिए, ये सेलेक्ट कर लो, ये सेलेक्ट कर लो, ये सब भी कुछ भी सेलेक्ट नहीं चाहिए, कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मिक्स है, डीके है। अपना कलर जो टूल था उसमें क्या था, अगर हम लोग राइट क्लिक करते हैं तो यहाँ से कलर सैंपल कर लेता था। यहाँ पे एक बड़ा सा कलर का व्यूअर भी था, बट यहाँ पे वैसा कुछ व्यूअर नहीं है। तो यहाँ पे अगर राइट क्लिक करोगे ना तो इसमें क्या करता है, अपना Drag tool में राइट क्लिक करने पे इरेजर ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है। जैसे अभी Drag tool सेलेक्ट ठीक है, हमने ये सैमसंग का लोगो रिमूव कर दिया था। अभी देखो मैं यहाँ पर राइट क्लिक करके ऐसे चलाऊंगा ना तो ये देखो इरेजर की तरह काम कर रहा है। तो Drag tool और कलर टूल में ये मेनली डिफरेंस हो, हो, हो गया अभी।
तो राइट क्लिक यहाँ पे नहीं करना है, यहाँ पर राइट क्लिक करोगे तो वो चीज़ इरेज हो जाएगा। अब ध्यान से देखो Drag tool एग्जैक्टली कर क्या रहा है। थोड़ा सा मैं इसको कलर को गेन को बढ़ाता हूँ, ठीक है। अब Drag tool में थोड़ा और बड़ा ब्रश कर लेता हूँ, अभी ध्यान से देखना। यहाँ पे भी मैं क्लिक करके ऐसे खींचूंगा ना तो वो देखो उस वाले पोर्शन को ऐसे खींच दे रहा है, देख रहे हो, उसको Drag करता हुआ जा रहा है। तो यही Drag tool का मेनली काम है। अब यहाँ पे भी देखो ऐसे Drag कर दे रहा है। इसको अगर मैं क्लिक करके ऐसे खींचता जाता हूँ इधर की तरफ तो ऐसे इसी वाले पोर्शन को Drag करता हुआ चला जाता है। ये हो गया। राइट क्लिक करके मैंने जो भी जहाँ भी Drag किया, कुछ भी किया है या कहीं पे दूसरे टूल से भी पेंट किया है ना, तो ये बस राइट क्लिक करके इससे रिमूव कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे ओपेसिटी देखो, यहाँ पे ऐसा अगर मान लो मैं यहाँ पे ब्रश छोटा करता हूँ, ठीक है, हंड्रेड ओपेसिटी पे मैं ऐसे Drag करता हूँ तो ऐसा Drag हो रहा है। वहीं अगर मैं फिफ्टी ओपेसिटी पे Drag करूँगा या उससे कम में, मान लो समथिंग फोर्टी नाइन, अभी देखो यहाँ पर Drag करता हूँ तो ये दोनों में थोड़ा सा ओपेसिटी कम हो गया, और थोड़ा कम कर देते हैं, मान लो पंद्रह कर देते हैं। अब ये Drag करो, देखो ये और ओपेसिटी कम हो गया। तो यहाँ पे ओपेसिटी का ये खेल है। अभी मैं इसको रिमूव कर रहा हूँ, ठीक है, राइट क्लिक करके रिमूव कर रहा हूँ तो ये बहुत धीरे धीरे रिमूव हो रहा है क्योंकि ओपेसिटी बहुत कम है। इसको हंड्रेड करके रिमूव करूंगा तो ये देखो जल्दी रिमूव हो गया। सेम चीज़ है यहाँ, वैसे सेम चीज़ है, सॉफ्टनेस भी है सेम, वैसे Drag होगा लेकिन थोड़ा सॉफ्ट ब्रश के थ्रू Drag होगा। मैं इसको भी रिमूव कर देता हूँ। अब ध्यान ये रखना कि जो भी मैं ऐसे Drag कर रहा हूँ उसको और रिमूव कर रहा हूँ तो यहाँ पेंट का एक हिस्ट्री बनता जा रहा है। अगर मैं रिमूव भी कर रहा हूँ ना तो उसका भी एक हिस्ट्री बनता जा रहा है। तो अगर आपको लगे ना कि जैसे हमने जितना भी रिमूव किया है वो कोई काम का था नहीं, मतलब मैंने कुछ काम नहीं किया, तो इतना सारा हिस्ट्री रखने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो ऐसे सेलेक्ट करके कभी भी हिस्ट्री डिलीट मत करना, ठीक है। अगर मान लो मेरे को इतना सब कुछ रिमूव करना, सीधे मैं यहाँ पे जाऊंगा इस वाले पोर्शन पे, यहाँ डिलीट पे करेंट फ्रेम करूंगा, ये देखो सारा हिस्ट्री डिलीट हो गया, अपना कुछ भी नहीं रह गया। अब Drag tool यहाँ पे दो चीज़ें दिख रही हैं, डीके दिख रहा है और मिक्स दिख रहा है। तो पहले देखते हैं डीके, डीके क्या होता है। तो अगर मान लो मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, ठीक है, ऐसे क्लिक करके खींच रहा हूँ और लास्ट तक खींचते जाता हूँ, देखो यहाँ तक आके ये रुक गया। अगर डीके मैं हंड्रेड कर देता हूँ अभी और इसको खींच रहा हूँ और लास्ट तक खींचता जाता हूँ, खींचता जाता हूँ, देखो खींचते खींचते बिल्कुल जहां तक मैं खींच रहा हूँ वो खींचता चला जा रहा है, ठीक है। वही अगर नाइन्टी था तो क्या हो रहा था, बस एक पोर्शन पे लास्ट जाके खत्म हो जा रहा था। तो ये सीन है। अब इसको मैं पहले कर लेता हूँ रिमूव, रिमूव कर लिया। वैसे ही ये डीके को मैंने नाइन्टी किया, अभी देखो और कम कर देता हूँ, सिक्सटी फाइव सिक्सटी थ्री कर देता हूँ समथिंग, बड़ा छोटा करता हूँ। अभी देखो डीके में चलाता हूँ, देखो इतना देर में ही खत्म हो जाता है। तो मेनली हम लोग ये जो डीके का है ना वो छेड़छाड़ नहीं करते हैं हम, मैंने तो आज तक किया नहीं, तो इसको डिफ़ॉल्ट कर लेते हैं। इस पर क्लिक करेंगे डिफ़ॉल्ट से ये क्लिक हो, डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। अब, अब आता है हमारा मिक्स वैल्यू। मिक्स भी कुछ ऐसा ही ओपेसिटी की तरह ही आपको थोड़ा बहुत लगे काम कर रहा है, लेकिन देखो जैसे मैं पचास में अगर मार रहा हूँ इस तरह से आ रहा है, ठीक है। अगर मैं इसको हंड्रेड कर देता हूँ ना, अभी देखो तो ये ज़्यादा इंटेंसिटी से हो रहा है, ठीक है। अगर मैं इसको और कम करता हूँ लाइक थर्टी ट्वेंटी फाइव, अभी देखो इसका इंटेंसिटी बहुत कम हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें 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 फ़र्क है। तो ये कभी-कभी हम लोग जैसे ये फिफ्टी है ना, तो कभी हंड्रेड भी ज़रूरत पड़ता है करने का, तो कर लेते हैं। जैसे अगर हंड्रेड कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, मान लो मैं इसको रिमूव करता हूँ, ठीक है, ये सैमसंग का लोगो मेरे को हटाना है, ठीक है। मैं फिफ्टी पे अगर मान लो यहाँ से ये बगल का जो कलर है ना, इसको ऐसे Drag करूंगा तो देखो धीरे धीरे ऐसे ऐसे हो, हो रहा है, ठीक है। अगर यही मैं हंड्रेड करके और बगल का कलर ऐसे Drag करूंगा ना, ये देखो, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा इंटेंसिटी से ये कलर को Drag कर रहा है। वैसे ही तो जनरली इसको फिफ्टी करके भी रख सकते हैं। अब मैं ऐसे ऐसे बगल का कलर ऐसे Drag कर करके कर करके ऐसे रिमूव कर दे रहा हूँ। तो फिफ्टी में कर रहे हैं तो थोड़ा थोड़ा वो रह जा रहा है, लेकिन अगर ये हंड्रेड में करते हैं ना तो वो बिल्कुल नहीं रहेगा। जो अपना लोगों का इंटेंसिटी दिख रहा था ना धीरे धीरे, वो अब नहीं रहेगा यहाँ पे। ये देखो इस तरह से रिमूव कर दिया। अब देखो Drag tool में इसको मैं फिर से फिफ्टी कर देता हूँ। Drag tool देख रहे हो, यहाँ से मान लो इसको रिमूव करना है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, ब्रश छोटा कर लेते हैं, बगल का जो कलर है इसको ऐसे ऐसे Drag करके इसके ऊपर ये धीरे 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 ऐसे करके रिमूव कर सकते हैं। तो अभी देखो कलर टूल से इसको रिमूव करना कितना मुश्किल था। ये कैमरा भी मान लो ये वाला कैमरा रिमूव करना है, मैं इसको फिर से हंड्रेड कर लेता हूँ, चारों साइड से कलर को बीच की तरफ Drag कर लेता हूँ, क्योंकि देखो इधर थोड़ा ब्राइट है, इधर थोड़ा डार्क है, तो उस उसी हिसाब से मैं कलर Drag कर रहा हूँ ताकि वो मैचअप हो जाए, लगे ही नहीं कि यहाँ पे कोई कुछ था भी। अब देखो थोड़ा सा थोड़ा सा स्मजी टाइप का लग रहा है, तो मैं क्या करता हूँ ना, इसको नॉर्मल कर लेता हूँ, यहाँ ओपेसिटी एकदम कम कर लेता हूँ, बिल्कुल थर्टी फाइव समथिंग, और जो स्मज जैसा लग रहा है ना उसको ऐसे मैच करा लेता हूँ। अब देखो यहाँ पे कैमरा गायब हो गया। अब ये मैं क्या कर रहा हूँ, ये ओरिजिनल और ये आउटपुट देख रहा हूँ। यहाँ पे आप अगर ऊपर जाकर देखोगे इस वाले पोर्शन पे, तो यहाँ पे देखो ये दिख रहा है आपको आउटपुट, ठीक है, ये वाला पोर्शन। तो ये आउटपुट जैसे ही रहेगा ना, तो जो भी आपने पेंट किया वो दिखेगा, और इसको अगर आप चेंज करोगे इनपुट पे तो जो आपका ओरिजिनल फुटेज था वो दिखेगा। आउटपुट से पेंटेड ऑप्शन दिखेगा और इनपुट से ओरिजिनल दिखेगा। अब इसका शॉर्टकट भी होता है। अगर आप कीबोर्ड में जाओगे, जैसे कि आपका वर्चुअल कीबोर्ड ये है, तो ये जो वन दिख रहा है ना, वन टू थ्री ऊपर में, या फिर इधर भी होता है नमपैड वो भी, तो वन जैसे ही आप प्रेस करोगे तो आपका आउटपुट में ऑटोमेटिक चला जाएगा, टू प्रेस करोगे इनपुट, तो वन टू वन टू करोगे ये आप ओरिजिनल और ये देख सकते हो, ठीक है। अब Drag tool सिर्फ इतना ही काम नहीं करता है, जैसे Drag tool मैं इसको भी रिमूव कर सकता हूँ। अभी ये रिमूव क्यों नहीं हो रहा, क्योंकि मैंने थर्टी फाइव का रखा है, इसको मैंने हंड्रेड कर दिया। अभी देखो मस्त Drag कर ले रहा हूँ।
इधर से भी थोड़ा छोटा ब्रश कर लेता हूँ। तो मैं मेरा देखो मैं जनरली कंट्रोल से ही छोटा बड़ा करता हूँ ब्रश, वो ब्रैकेट वाला कीस है मैं तब करता हूँ ना जब सीक्वेंस पेंट कर रहा होता हूँ उधर, क्योंकि बटन्स मोस्टली मेरा एरो कीस पे रहता है, तो वहाँ से जो माइनस प्लस के लिए नज़दीक का जो बटन होता है ना, जैसे सीक्वेंस पेंट करता हूँ तो ये सब का बहुत यूज़ करता हूँ, तो यहाँ से नज़दीक पड़ता है ये अपना ये वाला बटन, तो इस तरह से छोटा बड़ा कर लेता हूँ, क्योंकि कंट्रोल भी है लेकिन इस कंट्रोल का आदत नहीं रहता है, तो मेरा वही ठीक रहता है। और देखो हो गया इस तरह से। अब देखो इधर से थोड़ा सा ये Drag हो गया था तो इस वजह से आ, ये वाला भी खींच गया था। तो मेरे को थोड़ा ध्यान से Drag करना है कि उधर का एरिया Drag नहीं हो। अब देखो ये अपना ट्रिपल कैमरा वाला सैमसंग डुअल कैमरा का हो गया। <laughs> हाँ हाँ अच्छा है। तो हाँ क्या बताया था। अब यहाँ पे एक चीज़ Drag tool का यूज़ करने का एक और बहुत मतलब सही तरीका है। कई बार क्या होता है ना, हम लोग को स्ट्रेट लाइन चाहिए होता है। मान लो कहाँ पे स्ट्रेट लाइन चाहिए मेरे को, जैसे अब यहाँ पे वैसा तो कुछ है नहीं कि मैं बता सकूँ, तो मैं देखो अभी ये वाला जो लाइन है ना, ये वाला लाइन आ रहा है, जैसे कि ये लाइन है, मान लो मेरे को ऐसे सीधा ऐसे ऐसे लेके जाना है ऐसे, या फिर ये लाइन ऐसे सीधा लेके जाना है, तो इसके लिए हम लोग करेंगे कैसे, सीधे Drag tool सेलेक्ट करो, ऑल्ट जो होता है कीबोर्ड का ये वाला बटन, ये वाला ऑल्ट, सिंपली यहाँ पे आके आप अगर ब्रश को मैं थोड़ा छोटा कर लेता हूँ, ऑल्ट होल्ड करो, ठीक है, यहाँ पे एक बार क्लिक करो, क्लिक करोगे तो ऐसा एक ये ऑप्शन दिखा है, ठीक है, यार जैसे ही इसको रिलीज करोगे ना, ये देखो इसको स्ट्रेट लाइन में खींच देगा। जैसे कि और भी मैं दिखाता हूँ, मान लो नेक्स्ट वाले फुटेज पे आते हैं, ठीक है, यहाँ पे मैं करता हूँ थोड़ा सा ब्राइटनेस ऑन। अभी देखो मैंने यहाँ से ऐसे ऑल्ट होल्ड किया, देखो इसको स्ट्रेट लाइन में इसने Drag कर दिया। ऐसे ही स्ट्रेट लाइन में जिस डायरेक्शन में Drag करना चाहूँ मैं किसी चीज़ को Drag कर सकता हूँ। अभी मान लो ये मिक्स हंड्रेड कर लेता हूँ। अभी देखो के को मैं ऐसा करके ऐसे स्ट्रेट लाइन में Drag करना चाहूँ, देखो ऐसे Drag हो जाएगा। जिस भी चीज़ को चाहूँ मैं Drag करना वैसे Drag हो जाएगा। अब ये कहाँ पे काम आ सकता है, तो देखो काम करने के लिए बहुत ही सही टूल है। जैसे देखो यहाँ पे हम लोग रिमूव कर रहे थे, ठीक है, तो इसको रिमूव मैं कैसे कर सकता हूँ, डायरेक्ट यहाँ पे ऐसे ऑल्ट होल्ड करके ऐसे इसको स्ट्रेट लाइन में इधर से कर देता हूँ Drag, इसको इधर से Drag कर देता हूँ, ऐसे ऐसे, इधर भी थोड़ा।
तो ये देखो ये इस तरह से रिमूव हो गया। तो मैं ये कर कैसे रहा हूँ एक बार फिर से बताता हूँ, ठीक है। पहले ऑल्ट मैंने प्रेस किया, ठीक है। ऑल्ट प्रेस करने के बाद जहां से Drag करना है मैंने वहां पे एक बार क्लिक किया, क्लिक करने के बाद अभी छोड़ दिया, ठीक है। फिर से ऑल्ट प्रेस किया, क्लिक किया, क्लिक को एक बार दबा के उसके बाद छोड़ दिया। अभी माउस को इधर उधर कहीं भी लेके जाऊंगा ऐसा उस डायरेक्शन में आएगा। जैसे ही उस डायरेक्शन में ले जाकर दोबारा क्लिक करूंगा ना, ये उस चीज़ को उधर की तरफ Drag कर देगा। इसको जैसे मैंने ऑल्ट होल्ड किया, क्लिक किया, क्लिक छोड़ दिया, अभी इधर जिधर Drag करना उधर माउस लेके गया, दोबारा से क्लिक किया, डन। वैसे ही इधर क्लिक, ऑल्ट क्लिक, ऐसे बहुत इजी है, ठीक है। तो ये बहुत सही टूल है, आप या तो ऐसे यूज कर लो या तो बगल का अगर कलर Drag करना है तो ऐसे क्लिक कर करके ऐसे Drag कर सकते हो। ध्यान क्या रखना है, ये Drag tool जो है हमारा सिर्फ प्लेन सरफेस पे काम करेगा। जैसे कि ये वाला सरफेस था, अब यहाँ से भी की अगर रिमूव करना है तो ऐसे Drag करके तो आप रिमूव कर नहीं सकते, बिल्कुल ही ऑड सा लगेगा। इसको अगर 50 भी कर लेते हैं थोड़ा, देखो बगल का नहीं Drag कर सकते हैं। तो ये अपना Drag tool भी जो है वो कहाँ पे काम करेगा, प्लेन सरफेस पे। जैसे ये वाला प्लेन सरफेस है, पता नहीं चलता है। अगली चीज मैं बता रहा था, यहाँ जो सर्कल है, सर्कल को अगर आप स्क्वायर सेलेक्ट कर लोगे ना तो देखो आपका ब्रश स्क्वायर हो जाएगा। अभी देखो यहाँ से मैं कुछ Drag करता हूँ ना तो ये स्क्वायरिश ही पेंट होगा, मतलब इस तरह से स्क्वायरिश टाइप का आएगा, ठीक है। यहाँ देखो, तो हमेशा इसको रखना है सर्कल। अब ये सारी चीज़ों को मैं रिमूव करना है, रिमूव कर देता हूँ, या राइट क्लिक करके ऐसे बस पेंट करूँगा, रिमूव। यहाँ से भी मैं पेंट करूँगा, रिमूव। नेक्स्ट वाले फ्रेम पे जाता हूँ, मैंने क्या किया था इधर एफ प्रेस करोगे आप, एफ तो ये जैसे मान लो छोटा बड़ा किया इधर ये कहीं चला गया तो बीच में इसको लाना है, आप एफ प्रेस करो ये बीच में आ जाएगा। यहाँ से जूम कर सकते हो। जूम इन और जूम आउट करने के लिए मैं जो माउस का स्क्रॉल होता है मैं उसको स्क्रॉल से जूम इन जूम आउट कर रहा हूँ। दूसरा तरीका क्या होता है, कीबोर्ड का आपका ये जो प्लस और माइनस बटन है उसको भी आप प्रेस करके जूम इन जूम आउट कर सकते हो।
ये भी एक अच्छा तरीका है। नेक्स्ट चीज, यहाँ पे ये जो दिख रहा है आपको, ये है अपना कलर स्पेस, ठीक है। तो कई बार आप फुटेजेस लोगे ना तो कलर स्पेस थोड़ा डिफरेंट आएगा। लाइक अगर मैं अभी दिखाऊं आपको तो यहाँ पे देखो ये फुटेज है ये, ठीक है, ये कभी लीनियर में रहेगा तो लीनियर में इस तरह से दिखेगा। जैसे इसके पीछे वाला जो फुटेज था लीनियर में ऐसा बहुत ब्राइट दिख रहा था, इसको कम भी कर रहा था तो थोड़ा उतना अलग सा फील आ रहा था, ठीक है। तो इसको मैं कलर स्पेसेस का चेंज कर रहा हूँ, एस आर जी बी बहुत ये ओरिजिनल जैसा दिख रहा है मेरा, लेकिन ये मैंने सीनियर में चेंज करके देख रहा हूँ, देखो अजीब सा दिख रहा है। तो जिसमें आपको काम करने के लिए बहुत अच्छा लगे उसमें आप ले जाके काम कर सकते हैं। तो मैंने ये रिकॉर्ड किया था रेक सेवन ज़ीरो नाइन में, नो एस आर जी बी में, सो ये ज़्यादा बेटर है, इस पर कर सकते हैं। ये टूल आपने सीख लिया, समझ लिया कैसे वर्क करता है। अभी आपको क्या करना है, इसमें आपका काम क्या है, तो इस वाले फुटेज में आपका टास्क क्या रहेगा, इसको आप Drag tool से रिमूव करो, ठीक है। यहाँ पे जो तीन चार कैमरे है सबको हटा दो, ये सारे कैमरों को हटा दो, इसको हटा दो पूरा Drag tool से। फिर नेक्स्ट वाले अगर हम लोग इसमें जाते हैं, इस वाले फुटेज में अगर मैं F3 प्रेस करूंगा ना, जैसे ये मेरा माउस यहाँ पे F3 मैं प्रेस करता हूँ तो ये पूरा फुल स्क्रीन हो जाएगा। दोबारा F3 करूँगा तो वापस से ऐसे फुल स्क्रीन कर रहा हूँ अभी। तो यहाँ पे आपको अब Drag tool है तो बहुत तगड़ा टूल है, तो आपको क्या करना है, ये जितना भी टेक्स्ट दिख रहा है ना, ये Drag tool से रिमूव करना है। ये जो आपका ये स्टिकर है ना, ये स्टिकर भी रिमूव कर दो। ये जो स्टिकर है वाइट वाला वो पूरा रिमूव करके एकदम लगना चाहिए चकाचक गाड़ी है, कोई स्टिकर स्टिकर नहीं है, ठीक है। तो मस्त रिमूव कर दो, मजा आ जाएगा। बस इतना ही है, लेकिन करना है पूरा Drag tool से। ये सब सब ये स्टिकर रिमूव हो जाना चाहिए, लेकिन ये जो शैडो है ना, ये शैडो आपका मेंटेन रहना है, ये शैडो आप मेंटेन रखो जैसे है, लेकिन आपका जो ये स्टिकर है ये हो जाना चाहिए रिमूव, और ये सब भी रिमूव हो जाना चाहिए। मैं नेक्स्ट फुटेज देखूं तो नेक्स्ट फुटेज में ये है। अब ये फुटेज आप देख रहे हो थोड़ा टेक्सचर है, अगर मैं इसको Drag tool से अगर मैं ट्राई करूं, मैं ट्राई करता हूं एक बार, रिमूव तो हो गया, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आप ध्यान से देखो, थोड़ा मैं ब्राइट करता हूँ इसको, हाँ इतना, और गामा भी थोड़ा एडजस्ट करता हूँ। देखो ये इधर टेक्सचर जैसा कुछ दिख रहा है, बट यहाँ पे मैंने Drag tool से किया तो ये फ्लैट हो गया। तो Drag tool से इस तरह का आप रिमूव नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ये कैसे करेंगे वो भी मैं बताऊंगा नेक्स्ट क्लास में। फिलहाल।